हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ अच्छे होंगे, मस्त होंगे और तंदुरुस्त भी होंगे मेरी तरह। तो बच्चों, आज के लेक्चर में हम क्या बात करने वाले हैं उस पर हम फटाफट के सेशन में हम बात करने वाले हैं। चल सबसे पहले तो इतना ध्यान रखिए, अभी तक जो हमारा जो चल रहा है सेशन यानी कि मिशन 2023 में अभी फटाफट, क्योंकि एग्जाम्स बहुत कम समय बचा है एग्जाम्स के लिए, मुश्किल से आप बोल दोगे तो अब ज़्यादा टाइम बचा ही नहीं है, 15 दिन मुश्किल से बचा हुआ है, ठीक है। तो इस 15 दिन में क्योंकि लास्ट टाइम है तो हम थोड़ा सा रिवाइज करते हैं, तो अभी जो चल रहा है हमारा रिवीजन सेशन ही चल रहा है। एक बार खोलो जो हम पुराना पढ़े हैं उसको सिर्फ और सिर्फ रिवाइज करते जाओ, ठीक है, क्योंकि हमारे पास अब समय नहीं है, इतना तो पता ही चल गया कि समय है ही नहीं हमारे पास, समय कम हो गया है, एकदम कम हो गया है, ठीक है। तो बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, एकदम सभी जुट जाओ, बिल्कुल टाइम वेस्ट मत करो। मोबाइल ठीक है, यदि काम की चीजों के लिए मोबाइल का ही इस्तेमाल करोगे, ये नहीं कि बस मैसेज आ रहे हो व्हाट्सएप, अरे व्हाट्सएप, ये नहीं करना। हाँ, किसी का फोन तो नहीं आ रहा है, किसी का व्हाट्सएप मैसेज तो नहीं आ रहा है, ये देखते मत रह जाना। सोशल मीडिया से अभी जितना हो सके दूर रहो, दूरी बनाकर रखो, पढ़ाई के लिए यूज करो, बाकी बकवास चीजों के लिए अभी तो दूर हटा दो, ठीक है। बेस्ट फ्रेंड का कॉल आ रहा है, इसका कॉल आ रहा है, उसका कॉल, ये हटा दो, ठीक। चलो भाई, आज ज़्यादा मैं लेक्चर नहीं दूंगी क्योंकि सीधे मैं अपने टॉपिक पर चलूंगी और टॉपिक थोड़ा सा है लेंदी, क्योंकि आज के सेशन में हम सीधे सीधे सबसे ज़्यादा नंबर की बात करेंगे, सीधे 4 नंबर के। इस यूनिट में अगर मैं बात करूं सबसे ज़्यादा नंबर है और यहाँ से आपको पूरा नंबर को लेना है। अब एक चीज़ और, मैं पूरा डीप में नहीं जाऊंगी इसमें, क्यों? क्योंकि डीप में अगर पढ़ना है तो पूरा लेक्चर देखना पड़ेगा। फिलहाल तो हम अभी रिवाइज कर रहे हैं, तो इतना मैं बता दूंगी कि आप लिख पाओगे, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन जो है हमारा Unit 4, Unit 4 का लास्ट ये होने वाला है, जिसमें 4 अंक के हम प्रश्नों, इंपॉर्टेंट प्रश्नों के ऊपर बात करेंगे और इससे बाहर कुछ नहीं आता, इतना जान लो रहो। मतलब अगर मैं इस यूनिट में इंपॉर्टेंट यानी 4 अंक के क्वेश्चन की बात करूं तो इससे बाहर का कुछ नहीं आने वाला है, इतना तय है। चाहे अथवा में आए, क्योंकि हमको पता है 4 नंबर के क्वेश्चन जो होते हैं अथवा में आते हैं, ठीक है। तो इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा, इसकी गारंटी तो मैं लेती हूँ, क्योंकि यहाँ मैंने पूरे सेलेक्टिव क्वेश्चन को डाल दिए यहाँ पर कि जो प्रश्न इसमें बनते हैं, बन सकते हैं, उसको भी मैंने यहाँ पर डिस्क्राइब कर दिया, ठीक। तो आपके 4 अंक के प्रश्नों के ऊपर Unit 4 में 2 चैप्टर जैव प्रौद्योगिकी की सिद्धांत प्रक्रम और उसके उपयोग के ऊपर है। तो यहाँ से हमारा पहला प्रश्न ये आपकी स्क्रीन पर लिखा हुआ है, पढ़िए क्या लिखा है। चलिए, तो सबसे पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है क्या कि डीएनए पुनर्योगज टेक्निक, या इसी को हम लोग कहते हैं रिकॉम्बिनेंट टेक्निक। क्या बोलते हैं? आपके बुक में लिखा होगा रिकॉम्बिनेंट टेक्निक या टेक्नोलॉजी, ठीक है। क्या होता है इस तकनीक और इस तकनीक के उपकरण के बारे में, इस तकनीक के उपकरण का नाम लिखे, ये प्रश्न पूछा। इसी को क्वेश्चन में अथवा में, अच्छा ये इंपॉर्टेंट है, ये पिछले साल के क्वेश्चन में आया नहीं है, सॉरी आया है। देखो एक साल के अंतराल में आया है, एक साल आया फिर दूसरे साल नहीं आया, फिर नेक्स्ट साल में आया है, समझ रहे हो, अंतराल में आता है, कंटिन्यू कोई भी क्वेश्चन नहीं देता है, उनके पास भी दिमाग है, तुमसे ज्यादा दिमाग होता है उनके पास। तो यहाँ पर ध्यान रखेंगे, देखो पिछले साल अगर ये नहीं आया तो इस साल आने की संभावनाएं ज्यादा हो गई है यहाँ से, ठीक है, क्योंकि पिछले साल ये क्वेश्चन हमको नहीं दिखाई दिया, थोड़ा सा चेंजेस करके दिखाई दिया है। कैसे, अभी बताती हूँ। पहले तो प्रश्न पढ़ते हैं, डीएनए पुनर्योगज तकनीक क्या है, यहाँ पर से प्रश्न उठता है, दो नंबर का भी क्वेश्चन आता है, क्या होता है, ठीक है, और इसके उपकरण का नाम, और इसी के उपकरण के साथ साथ हम यहाँ पर इसके चरणों को भी बताएंगे कि कौन कौन से स्टेप होते हैं इसके, ठीक है। ये था इसका प्रश्न। तो पहला टॉपिक क्या लिखा है भाई साहब, पहला लिखा है डीएनए पुनर्योगज टेक्निक। तो डीएनए पुनर्योगज टेक्निक क्या होता है, कुछ नहीं होता, इतना इजी क्वेश्चन, मतलब मतलब हवा में उड़ा दूं लग रहा है ऐसा क्वेश्चन को, ठीक है। कुछ नहीं है, सिर्फ उपकरण को याद रखना, चरण को याद रखना, स्टेप बाय स्टेप बस याद रखना, बस इतना चीज याद रखना। देखो डीएनए पुनर्योगज टेक्निक की अगर हम बात करें तो यह जो टेक्नोलॉजी होता है जीन अभियांत्रिकी के द्वारा संभव हुआ है। जीन अभियांत्रिकी का क्या मतलब हमने पहले ही पढ़ा हुआ है। जीन अभियांत्रिकी का मतलब ये होता है डीएनए का हम फेरबदल करते हैं, किसी डीएनए के मरम्मत मरम्मत करने का काम करते हैं, मतलब नए डीएनए का ही फेरबदल मरम्मत करके नए प्रकार के डीएनए को बना देना, ये क्या है, जेनेटिक इंजीनियरिंग के द्वारा ही संभव हो सका है, ठीक है। चलो अब देखेंगे क्या है भाई साहब डीएनए पुनर्योगज टेक्निक। तो जेनेटिक इंजीनियरिंग के तहत ही ये जो टेक्निक आया है डीएनए पुनर्योगज टेक्निक, क्या होता है, इसमें किसी ऐच्छिक, कोई भी जीव का ऐच्छिक जीन निकालिए, चलो एग्जांपल तुम्हारा ही बात करते हैं, ठीक है। आप लोग बस ध्यान दो कि मान लो जाए आपके शरीर में एक ऐसा आ, मतलब डीएनए है जो हार्मोन प्रोड्यूस कर रहे हैं, कोई भी हार्मोन, और बहुत एक्टिव हार्मोन है, और बाकी लोगों के लिए मतलब आपके शरीर के तो इंपॉर्टेंट है ही वो हार्मोन, और दूसरे भी जीवों के लिए वो इंपॉर्टेंट हो सकता है, या खुद के लिए या आपके जैसे ही व्यक्तियों के लिए इंपॉर्टेंट है। सपोज कि इंसुलिन की अब बात करेंगे, क्योंकि आपके पेपर में ज्यादातर इंसुलिन के बारे में डिस्कस हुआ। तो अगर मैं ये कहूँ कि आप में इंसुलिन बनाने वाला हार्मोन यानी कि डीएनए है, ठीक है, अब उस डीएनए को हम निकाल करके अब उसी इंसुलिन हार्मोन से ही, उस डीएनए जहां से इंसुलिन हार्मोन निकल रहा है उसकी हम बहुत सारी कॉपी बना दे, और जितने भी पेशेंट होते हैं जिनको इंसुलिन की जरूरत होती है तब हम उसको दे दें, उसको दे देंगे, सीधी बात है। तो सोचो एक इंसान से हम कितनी सारी इंसुलिन को मतलब बना रहे हैं, बहुत सारे हम इंसुलिन प्रोड्यूस कर रहे हैं हार्मोन, ठीक है। अब इंसुलिन क्या है ये मत पूछ देना, क्योंकि पिछले लेक्चर में बत-, बताया हुआ है मैंने, इंसुलिन क्या होता है, एक प्रकार का हार्मोन होता है, प्रोटीन युक्त, प्रोटीन युक्त होता है।
जो कि डायबिटीज के पेशेंट के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी होता है, ठीक है। हर मनुष्य में इंसुलिन बनता है, चूहों में भी इंसुलिन बनता है, थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलो अब यहाँ पर बात करेंगे क्या कि डीएनए पुनर्योगज टेक्निक क्या होता है। तो हम क्या कहेंगे, किसी जीव के हम ऐच्छिक ऐच्छिक डीएनए को और हम एक किसी भी बैक्टीरियल सेल के डीएनए को दोनों, या फिर दो जीव की भी बात कर सकते हैं, दो जीव के डीएनए को आपस में जोड़ देंगे और एक नया प्रकार का डीएनए बनाएंगे। सीधा सीधा बात है, दो जीव के डीएनए को हम क्या करेंगे, आपस में जोड़ देते हैं और आपस में जोड़ करके एक नए प्रकार का डीएनए बनाते हैं। सपोज मान लो जाए एक यहाँ पर एक जीव है और यहाँ पर भी कोई ये दूसरा जीव है, हम दोनों के डीएनए को क्या करेंगे, दोनों के डीएनए पार्ट को क्या करते हैं, कट करते हैं और कट करके एक नया टाइप का डीएनए बना लेते हैं, क्योंकि दोनों का मिला जुला रूप, तो दोनों का मिला जुला रूप जो होता है एक्चुअल में यही होता है, रिकॉम्बिनेंट डीएनए कहलाता है। समझ आ रहा है? अभी पढ़ेंगे तो आप लोग को समझ आ जाएगा, मैं पूरा प्रोसेस समझ जाओगे, ठीक है। तो ये कहलाता है पुनर्योगज टेक्निक कहलाता है, ठीक है। और इससे बने डीएनए को ही क्या बोलते हैं, रिकॉम्बिनेंट डीएनए ही कहते हैं। इतना क्लियर हो गया? तो दो जीव के डीएनए को अभी बताऊंगी कि कौन सा जीव हम लेने वाले हैं, क्या होते हैं, सारी हम बातें करने वाले हैं, तो शांत रहेंगे, बिल्कुल एकदम मगन हो जाओ मेरे साथ में, टन टनाटन करके हम लोग पढ़ेंगे, टन टनाटन टन टन टारा, ठीक है। तो चलो आते हैं वापस से कि दोनों डीएनए को जब आपस में जोड़ते हैं तो रिकॉम्बिनेंट डीएनए, हम लोग को पता चल गया कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए क्या होता है, समझ आ गया। तो चलो यहाँ पर ध्यान से लिखो, आपको पेपर में क्या लिखना है। किसी जीव के जीनोम में वांछित लक्षणों वाले जीन्स, ठीक है, जीन्स को प्रविष्ट कराकर एक नए प्रकार के डीएनए को बनाना, इसी को बोलते हैं डीएनए पुनर्योगज टेक्निक कहते हैं, ठीक है। बहुत लंबा चौड़ा भाषण लिखा गया, लग रहा होगा ये हमारे ऊपर से चला गया, तो भाई साहब सुन लो इसका क्या मीनिंग है, बहुत ईजी लैंग्वेज। वांछित लक्षणों वाले जीन्स का मतलब होता है क्या, फॉरेन डीएनए। फॉरेन डीएनए का मतलब ये हुआ, जिस भी, मान लो जाए कि सपोज करते हैं कि मैं हूं, ठीक है, मेरे अंदर मैंने अभी जस्ट बताया ना कि इंसुलिन बनाने वाला मेरे पास डीएनए है और लोगों को इंसुलिन की बहुत ज़्यादा जरूरत पड़ती है क्योंकि डायबिटीज के पेशेंट को इंसुलिन दिया जाता है। तो मेरे, मैं हूँ एक वांछित जीन हूँ, तो मेरे अंदर के डीएनए को आप बाहर निकालोगे और उसमें जो इंसुलिन बनाने वाला जो डीएनए उसी को बाहर निकालोगे और उसकी मल्टीपल कॉपी तैयार करोगे और उसको क्या करोगे, आप बड़े पैमाने पर व्यापारिक क्षेत्र पर उसको सेलिंग कर दोगे इंसुलिन, क्योंकि जिसको जरूरत होगी उसको देंगे। देख रहे हो ना, हमारी दादी है, हमारी आ, मम्मी जी है, पापा जी है, आजकल हर कोई डायबिटीज के अधिकतर लोग, अगर मैं बात करूं 95% लोग तो आजकल डायबिटीज के पेशेंट दिखाई दे रहे हैं। पता नहीं क्या इंसुलिन इतने कम कैसे हो गया, इंसुलिन हार्मोन बहुत ज़्यादा कम हो रहा है, पहले सुनने को नहीं मिलता था लेकिन अब देखोगे तो बस डायबिटीज का पेशेंट, डायबिटीज का पेशेंट, डायबिटीज सुन सुन के तो दिमाग खराब हो जाता है, ठीक है। चलो, तो ये कहलाता है पुनर्योगज डीएनए टेक्निक और इसी को हम लोग कहते हैं पुनर्योगज डीएनए कहते हैं।
अब इस तकनीक का उपयोग करके हम क्या करते हैं भाई साहब, जीव के अनुवांशिक संगठन में परिवर्तन करने की तकनीक को जीन तकनीकी या जीन प्रौद्योगिकी भी कहते हैं। ये नहीं लिखोगे तो भी चलेगा, दैट्स इट. ये आप याद रखो, डीएनए पुनर्योगज टेक्निक एक्चुअल में ये क्या होता है, इसको याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट। ये आपके दो मार्क्स के भी क्वेश्चन बनते हैं, इसलिए थोड़ा सा ध्यान में रखना। नेक्स्ट आते हैं क्या भाई साहब, डीएनए पुनर्योगज तकनीक के उपकरण, ये पूछा गया प्रश्न है तो भाई साहब important important very very important, क्या क्या उपकरण है जो डीएनए टेक्नोलॉजी में यूज किया जाता है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। क्या लेते हैं हम जब भी हम रिकॉम्बिनेंट, आपने यदि पढ़ा है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी पढ़ा, बहुत इजी चैप्टर है। सबसे पहले बात तो ये है हम इसमें क्या यूज करते हैं। सबसे पहले तो ये है कि जब भी हम रिकॉम्बिनेंट डीएनए उपकरण की बात करते हैं तो उपकरण का मतलब ये होता है बेटा कि भाई साहब हमने कौन से अच्छे जीन को लिया, ठीक है, उसको डीएनए को काटने के लिए क्या चीज लिया। अब यहाँ पर हम कैंची तो नहीं ले सकते हैं ना, पता चला आप कैंची उठा लो, नहीं भाई, हम इस कैंची के लिए हम मतलब काटने के लिए हम किस चीज का इस्तेमाल करेंगे, जोड़ने के लिए हम किस चीज का इस्तेमाल करेंगे। दो जीन ले रहे हैं ना, दो जीव ले रहे हैं, दोनों के डीएनए को हमको आपस में जोड़ना है, तो भाई साहब पहले काटोगे ना, कट कट करके तो काटोगे, तो उसके बाद तो जोड़ोगे। तो जोड़ने के लिए, काटने के लिए हमको क्या चाहिए, यहाँ पर हम यूज करेंगे कैंची नहीं, हम एंजाइम का इस्तेमाल करते हैं। मतलब ये है जब भी हम किसी दो जीव के जीन को लेते हैं, दो जीव के जीन को यानी कि डीएनए को जब हम लेते हैं तो हमको भाई साहब इसके डीएनए को कट करना है और इसके डीएनए को भी हमको क्या करना है, कट करना है। तो काटने के लिए हम क्या लेंगे इस पर मैटर करेगा, क्या एंजाइम्स की जरूरत होगी यहाँ पर, तो वो एंजाइम्स का नाम हमको याद होगा। जोड़ना है भाई, काट तो दियो फटाफट कच कच काट दियो, लेकिन जोड़ने के लिए हम कि किसका इस्तेमाल करेंगे, एंजाइम्स का यूज करेंगे, तो वो एंजाइम्स कौन से है इसकी भी हम बात करने वाले हैं, ठीक है। और दो जीवों के जीन्स की डीएनए की जब बात हो ही गई तो वो दो महान जीन्स है कौन जिसकी हम बात कर रहे हैं, तो एक को हम लोग कहते हैं क्या, वेक्टर कहते हैं, ठीक है, यानी क्लोनिंग वेक्टर कहते हैं, और दूसरे को, इसी को हम लोग कहते हैं क्या, क्लोनिंग, क्लोनिंग वेक्टर कहते हैं, वेक्टर लेते हैं। और दूसरा जो होता है जिसको हम कहते हैं बेटा फॉरेन, ठीक है, पता नहीं पता नहीं कहाँ से विदेश से आया लगता है, फॉरेन नाम तो ऐसा हो गया, फॉरेन, विदेशी भेज देंगे इसको, तो फॉरेन डीएनए कहते हैं इसको, याद रखोगे, ठीक है। चलो अब यहाँ पर देखो क्या क्या उपकरण लिया हमने, तो सबसे पहला तो हो गया, पहला क्या लिखा है, फॉरेन डीएनए, ठीक है, क्या लिखा, फॉरेन डीएनए लिखा हमने, ले लिया भाई साहब फॉरेन डीएनए यानी कि वांछित डीएनए। इसी के डीएनए के ही तो हमको जो जिस चीज की अच्छी हम बात करते हैं, याद रखना इसको हम बोलते हैं अच्छिक डीएनए, जिस चीज की हमको कॉपी तैयार करना है, जो चीज हमें बहुत व्यापारिक तौर पर हमको ज्यादा बनाना है या व्यापारिक तौर पर हमको ज़्यादा प्रोड्यूस कर रहे हैं, उत्पादन कर रहे हैं किसी चीज़ का, तब हम उसको हम कह देते हैं क्या, फॉरेन डीएनए। ठीक है, मैं अपने आप को क्या बोलूँगी, फॉरेन डीएनए। समझ आ रहा है? अब क्लोनिंग डीएनए किसको बोलते हैं? ऐसा डीएनए होता है जिसकी पटापट पटापट मल्टीपल कॉपी तैयार हो जाए, फटाफट डिवीजन करे और बहुत सारे कॉपी बना ले, तब हम इसको क्या बोल दिए, वेक्टर कह देते हैं। वेक्टर इसी को लेते हैं और यहाँ पर मैं अभी बताऊँगी कि वेक्टर किसको लेते हैं ज्यादातर, ठीक है। तो यहाँ पर एक आपका फॉरेन डीएनए हो गया, दूसरा आपका वेक्टर डीएनए की बात कर लिए, यहाँ देखो क्लोनिंग वेक्टर लिखा हुआ है। थर्ड की बात करूँ तो काटना है भाई साहब, कैंची भी तो चाहिए, तो हम बोल दिए क्या, प्रतिबंधन endonuclease enzyme, restriction endonuclease enzymes कहते हैं। नेक्स्ट है आपका टेक पॉलीमरेज। भाई साहब आपने डीएनए बना लिया तो एक ठो थोड़ी रखोगे, उसकी कॉपियाँ तैयार करोगे, ठीक है। तो टेक पॉलीमरेज हो गया मल्टीपल कॉपी तैयार करने के लिए। यहाँ पर पीसीआर मेथड का भी हमने याद है आप लोग पढ़ा था, पीसीआर पॉलीमरेज चैन रिएक्शन, एक डीएनए से डीएनए की बहुत सारी कॉपियाँ तैयार करना, याद हो गया मुझे पता है। चलो नेक्स्ट क्या है, डीएनए लाइगेज एंजाइम। दो डीएनए को आपस में जोड़ने, काट तो दिए हो, पटाख से काट दिए ना, लेकिन जोड़ने के लिए भी तो कुछ चाहिए, मोम तो चाहिए ना। यहाँ पर मोम हम इस्तेमाल करेंगे डीएनए लाइगेज। मोम मत लिख देना, पता चला मोम लिख के आ रहे हो, ठीक है। तो डीएनए लाइगेज एंजाइम्स का ही हम इस्तेमाल करते हैं, इस चीज को याद रखोगे। फटाक से याद हो गया, आई होप मेरे दिमाग में चल रहा है कि आप लोगों को एकदम याद हो गया होगा। हाँ, फॉरेन डीएनए हमारा वाला हम जो बनाएँगे, वेक्टर डीएनए मल्टीपल कॉपी तैयार करता है, फटाफट डिवीजन करता है, फिर हम लोग उसको क्या करते हैं, काटने के लिए तो कुछ चाहिए ना, तो एंजाइम्स रेस्ट्रिक्शन एंजाइम का यूज करते हैं। एंडोन्यूक्लियस एंजाइम अगर हमको कॉपी तैयार करनी है तो टेक पॉलीमरेज डीएनए की ही हम बनाएँगे, तो डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम का यूज करेंगे। तो ये किससे होगा वह भी बताऊँगी, ठीक है। फिर आते हैं डीएनए लाइगेज, तो डीएनए लाइगेज जोड़ने का काम करता है। तो फटाफट फटाफट एकदम दिमाग में बैठा लो, भूलना नहीं चाहिए, ठीक है। चलो आगे बढ़ो मेरे साथ जवानों। चलो अब यहाँ पर बात करेंगे क्या ये रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम का दिया है। पहले हम बात करेंगे एक एक चीज के बारे में क्या क्या होता है, क्या क्या कौन कौन क्या क्या काम करता है, इस पर हम बात करने वाले हैं, ठीक है। चलो पहले इसको थोड़ा थोड़ा समझो भाई। सबसे पहले हमने किसकी बात की थी, फॉरेन डीएनए और वेक्टर डीएनए की बात की थी। तो फॉरेन डीएनए हमने अभी बात की, क्या हो सकता है कि वो ह्यूमन का हो, ह्यूमन का हम इंसुलिन बनाने वाला डीएनए ले ले, हम ऐच्छिक डीएनए को ही फॉरेन डीएनए कहते हैं, इसको याद रखना, ठीक है। अगर मैं क्लोनिंग वेक्टर की बात करूं तो वेक्टर डीएनए में हम प्लाज्मिड डीएनए को लेते हैं जो कि बैक्टीरिया से प्राप्त किया। देखो प्लाज्मिड हो गया, कॉस्मिड हो गया, वायरस को भी लेते हैं, ठीक है। तो दो तीन को याद रखोगे यहाँ पर कौन कौन से, प्लाज्मिड प्लाज्मिड को ले सकते हैं, कॉस्मिड, ठीक है, वायरस, इतने सारे हम वेक्टर के रूप में यूज कर सकते हैं। लेकिन अधिकांशतः की अगर मैं बात करूं तो हम ज्यादातर प्लाज्मिड डीएनए का ही इस्तेमाल करते हैं। और प्लाज्मिड डीएनए जो होता है, जीवाणु, जो जीवाणु सेल होता है, जीवाणु कोशिका यानी कि बैक्टीरिया सेल होते हैं, उसमें ये पाया जाता है आपका प्लाज्मिड। प्लाज्मिड क्या है? डीएनए होता है, आपको पता ही, मैंने पिछले लेक्चर बताया था, आपको याद हो गया होगा, ठीक है। तो प्लाज्मिड डीएनए लेंगे हम, अभी जो इस्तेमाल करेंगे बना के दिखाऊंगी कि प्लाज्मिड डीएनए को ज्यादातर लेते हैं, इसकी हम बात करने वाले हैं, ठीक है। टीआई प्लाज्मिड याद करो, P B R three two two, P B R three two two. अच्छा ये इंपॉर्टेंट है, इस प्लाज्मिड को डायग्राम के साथ थोड़ा याद रखेंगे, पढ़ेंगे, बुक में भी दिया हुआ है, डायग्राम को अच्छे से बना बना के प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। कहाँ पर ओरिजिन साइट है, कहाँ पर कौन सा जीन्स पाया जाता है, इसको जरूर देखें वहां पर, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है P B R three two two. और है आपका टी आई प्लाज्मिड, उसको भी जरूर देखेंगे। हम्म, अब आगे देखो, याद होगा आप लोगों को टी आई जो प्लाज्मिड होता है एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेसियंस एक बैक्टीरिया से लिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर उसकी भी बात कर लेंगे, थोड़ा सा उसको भी बताते चल रही हूँ, आगे सुनते जाओ, रिमेम्बर करते जाओ, पिछला हमने पढ़ा हुआ है, ठीक है। चलिए आगे देखो, प्लाज्मिड हो गया, कॉस्मिड हो गया, वायरस का डीएनए हम क्लोनिंग वेक्टर के रूप में लेते हैं, ये हो गया। आगे चलते हैं, प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम की बात करेंगे तो ये डीएनए को कट करने का कार्य करता है। अच्छा, डीएनए को कट करने का कार्य तो करता है, लेकिन कहां पर कट करने का काम करता है, इस पर हम बात करने वाले हैं, ठीक है। हमने दो तो डीएनए ले लिया भाई साहब, फॉरेन और वेक्टर डीएनए ले लिया, लेकिन जब लेकिन जब हम दोनों को कट करते हैं तो रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम की सहायता से हम कट करते हैं। चलो स्टेप बाय स्टेप बताते जाऊंगी तब आपको समझ आते जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं, चरण की हम बात करेंगे, इसमें क्या क्या स्टेप होते हैं, उसके बाद उपकरण का कहाँ यूज होगा वो भी पता चलेगा आप लोगों को। चलो यहाँ पर देखो क्या है भाई साहब, पुनर्योगज डीएनए तकनीक के क्या क्या चरण होते हैं। तो फर्स्ट स्टेप क्या है, फॉरेन यानी कि टारगेट डीएनए का चयन जिसकी क्लोनिंग करनी होती है, हम जिसकी मल्टीपल कॉपी तैयार करना चाहते हैं। मान लो जाए मुझे इंसुलिन बनाने वाला डीएनए चाहिए, भाई साहब डीएनए इंसुलिन वही तो ना, वही डीएनए जो इंसुलिन बनाएगा, उसी को अगर मैं बहुत सारा कॉपी तैयार कर दूं तो सीधी सी बात है इंसुलिन भी ज्यादा बन जाएगा। व्यापारिक क्षेत्र पर अगर मुझे चाहिए इंसुलिन तो उसी का ही तो डीएनए की कॉपी तैयार करूंगी ना। तो वही लिखा है, पहले मैंने क्या किया भाई साहब, विदेशज यानी कि टारगेट डीएनए का चयन कर लिया, फॉरेन डीएनए को टारगेट कर दिया, मतलब पकड़ लिया, और उसी की क्लोनिंग करनी होती क्योंकि उसी को ही मुझे मल्टीपल कॉपी तैयार करनी है।
दूसरा मेरा चरण क्या है, प्लाज्मिड यानी कि लैम्डा फिर कॉस्मिड कुछ भी हो सकता है, किसी एक को हम वाहक या वेक्टर के रूप में, अभी जस्ट बताइए वेक्टर के रूप में हम लोग देते हैं, फॉरेन भाई साहब आ गए, वेक्टर भाई साहब हमारे पास आ चुके हैं। तीसरा लिखा है फॉरेन डीएनए, अब दोनों को हम आपस में क्या करेंगे, दोनों भाई भाई को आपस में जोड़ देते हैं, फॉरेन भाई और वेक्टर भाई दोनों भाई भाई को आपस में क्या करेंगे, जोड़ देते हैं, ठीक है। और जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा, बन जाएगा आपका पुनर्योगज डीएनए बन जाता है। अब जो बन गया है उस पुनर्योगज डीएनए को हम क्या करेंगे, एक फिर से एक ऐसे नया बैक्टीरिया सेल लेंगे जहां पर प्लाज्मिड डीएनए उपस्थित नहीं होना चाहिए, ठीक है। अभी बताऊंगी स्टेप, एक एक स्टेप समझते जाओगे, बस पहले सुनो क्या क्या है। पोषक कोशिका एक ऐसा होस्ट सेल लेते हैं जिसमें प्लाज्मिड डीएनए उपस्थित नहीं होना चाहिए और उस होस्ट का नाम है, या तो आप बैक्टीरिया वहां पर ले सकते हो क्योंकि बैक्टीरिया में ही आपका बहुत सारा कॉपी तैयार हो जाता है, इसीलिए लेते हैं ना हम लोग बैक्टीरिया को। नेक्स्ट क्या लिखा है, रूपांतरित कोशिकाओं का चयन करते हैं, तो चेंज हो गया उसके हम कोशिकाओं का क्या करेंगे, फटाफट से सिलेक्शन करेंगे, ठीक है। तो ये चार बहुत ज्यादा मुख्यतः इंपॉर्टेंट चीज है और चारों को आपको याद रखना पड़ेगा भाई साहब। आगे बढ़ते हैं, चलो अब यहाँ पर एक एक स्टेप बाय स्टेप समझते जाओ। पहला हमारा क्या था, फिर क्या था, फिर क्या था, इस पे हम बात करने वाले हैं। कहाँ गया हमारा पेज, एक आध पेज तो खोल दो। चलो यहाँ पर देखो, हमने अभी बात की क्या, दो महत्वपूर्ण जो कि था हमारा क्या, एक था हमारा हम्म दो डीएनए की बात हुई थी, एक डीएनए ये हो गया और दूसरा जो डीएनए है हमारा ये हो गया, ठीक है। एक डीएनए ये हो गया, दूसरा डीएनए ये। अब एक चीज और, जब हम एक हमने क्या ले लिया, एक हमने ले लिया वेक्टर का डीएनए, ये हमने क्या ले लिया, वेक्टर का डीएनए हमने ले लिया। और ये है हमारा भाई साहब, ये है हमारा, इसको थोड़ा सा अलग कलर में बना देते हैं ताकि आपको समझ आ जाए, ऐसा बना देते हैं। ये हमारा मनुष्य का डीएनए, ठीक है। ये हमने क्या बनाया, मनुष्य का डीएनए, और ये हमारा वेक्टर डीएनए, ठीक है। इसको थोड़ा सा ऐसा बनाया तो ज़्यादा सही होगा, पता चला मैम को आप लोग बोलो कि क्या बना दिया है ना, डब्बा बना दी है। हम्म ये हमने दो टाइप के क्रोमोसोमल डीएनए, और ये देखो ये है एक वेक्टर डीएनए, यानी कि हम वेक्टर डीएनए के रूप में हम किसी भी बैक्टीरिया या बैक्टीरिया को ले सकते हैं, वेक्टर डीएनए के रूप में कॉस्मिड को ले सकते हैं, ये प्लाज्मिड या वायरस का डी वायरस भी हम ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ज़्यादातर हम बैक्टीरिया का ही यूज़ करते हैं, इतना दिमाग में बैठा के रखना, ठीक है। क्योंकि अभी मैं जो बताने वाली हूँ इंसुलिन से रिलेटेड बताने वाली हूँ, इसलिए मैंने अभी किसका यूज किया है, बैक्टीरिया का, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, एक ऐसा बैक्टीरिया सेल लेते हैं वेक्टर के रूप में जिसमें प्लाज्मिड डीएनए उपस्थित होना चाहिए। ये भाई साहब ई कोलाई बैक्टीरिया का ले लिया हमने और इसमें एक प्लाज्मिड डीएनए है, ये रहा आपका, मतलब मैं लिख देती हूँ यहाँ पर बैक्टीरिया, बैक्टीरिया हो सकता है मैं एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसियंस का ले लूं, ठीक है, हमने पढ़ा था ना टीआई प्लाज्मिड लिए थे। तो ये है एक बैक्टीरिया और इस बैक्टीरिया में हमने क्या देखा था भाई साहब, हमने देखा था एक प्लाज्मिड, क्या क्या did, plasmid, ठीक है, ये है आपका प्लाज्मिड डीएनए। चलो प्लाज्मिड डीएनए तो ये हो गया, तो ये क्या चीज है, ये भी भाई साहब तो इसके भाई भाई दिख रहे हैं, तो ये है आपका क्या, क्रोमोसोमल डीएनए। ध्यान रखेंगे क्या है, क्रोमोसोमल डीएनए, ठीक है। चलो अच्छा देखो, एक बैक्टीरिया सेल में प्लाज्मिड डीएनए भी क्रोमोसोमल डीएनए है, लेकिन जब भी हम रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं तो हमेशा, क्योंकि जो मल्टीपल कॉपी तैयार कर सकता है वो हमारा प्लाज्मिड है, तो प्लाज्मिड डीएनए को ही हम लेते हैं यहाँ पर। इतनी बातें क्लियर हो गई। चलो यहाँ पर देखो, ये है क्या, ह्यूमन यानी कि मनुष्य, मनुष्य का इंसुलिन, तुम किसी और का भी नाम ले सकते हो, मैं ज्यादातर इंसुलिन ले रही हूँ क्योंकि आपके पेपर में यही पूछा जाता है। इंसुलिन बनाने वाला डीएनए, ठीक है, चलो हो गया। एक हमारे पास क्या है, इसको मैं दूसरे कलर से कर दूं क्या, थोड़ा अच्छा दिखेगा। कहाँ है इसको, उम, ये ब्लू से, ये ज्यादा सही है, ऐसा कर देती हूँ, नहीं ऐसा कर देती हूँ, ठीक है। गोला था पर दिख नहीं रहा होगा इसलिए मैं इसको कर दी हूँ। चलो ये हो गया प्लाज्मिड डीएनए, क्रोमोसोमल डीएनए, ये ह्यूमन मनुष्य का डीएनए इंसुलिन बनाने वाला, इसको हम लोग ले लिए। अब ये चीज याद रखना, इंसुलिन कहाँ से प्रोड्यूस होता है, अगर मैं मनुष्य की बात करूं तो मनुष्य में होता है बेटा ध्यान देना अग्नाशय, जिसको हम कहते हैं पैंक्रियास। क्या कहते हैं, पैंक्रियास, यानी कि अग्नाशय। अग्नाशय जो यानी कि पैंक्रियास सेल का, जो हम दो महत्वपूर्ण सेल की बात किए थे, बी सेल और टी सेल की हम बात किए थे, ये जो बी सेल होता है यही जो होगा बी सेल ही इंसुलिन निर्मित करता है, ठीक है। इंसुलिन हार्मोन प्रोड्यूस कौन करता है, तो बी सेल करता है, कहाँ से, अग्नाशय से, ठीक है। चलो आगे देखते हैं आगे, तो ये वही अग्नाशय की बी सेल कोशिका है जहां से इंसुलिन बनाने वाले डीएनए को हमने अलग करना है, ठीक। तो चलो भाई आगे देखते हैं यहाँ पर क्या है। आगे देखो, जब हमने दोनों प्रकार के डीएनए को यहाँ पर ले लिया, अब यहाँ पर भी प्लाज्मिड डीएनए है, यहाँ पर क्या मनुष्य के इंसुलिन बनाने वाले, हम दोनों डीएनए को क्या करेंगे, अलग-अलग कर देते हैं। चलो भाई अलग कर दो, ये हो गया इसका डीएनए और ये हो गया इस भाई साहब का डीएनए, ये हो गया, ठीक है, ये इनका डीएनए। हमने दोनों के डीएनए को क्या कर दिया, अलग-अलग कर दिया, पृथक कर दिया। ये इनका डीएनए दिख रहा है, ये हो गया आपका किसका डीएनए है, ये आपके मनुष्य का डीएनए और ये है आपके बैक्टीरिया का डीएनए। हमने दोनों के डीएनए को क्या कर दिया भाई साहब, अलग कर दिया, कर दिया अलग, ये प्लाज्मिड और इसका इंसुलिन बना दिया, ठीक है। अब हम इसको क्या करते हैं, अलग तो कर दिए हमने, ठीक, अलग करने के बाद हम क्या करेंगे, इसको कट करेंगे, ठीक है। अब किससे कट करेंगे, इसका नाम है क्या, रेस्ट्रिक्शन। यहाँ पर लिख दूं क्या, एक ही एंजाइम जो कि बैक्टीरिया से ही बनाया गया है उसको भी, उसका नाम है क्या, restriction endonuclease enzyme, restriction, restriction endonuclease enzymes, ठीक है, एंजाइम्स। इसी से ही हम क्या करते हैं, यानी कि रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम, प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम से ही हम इसको क्या करते हैं, कट करने का कार्य करते हैं। तो एक ही एंजाइम्स की सहायता से हम इसको भी कट करेंगे, एक ही एंजाइम्स की सहायता से हम इसको भी कट करते जाते हैं। अब कट तो हमने कर दिया, चलो भाई कट कर देते हैं। यहाँ पर कट करने के बाद ये हो गया, ये, ये हो गया, ये हो गया, ऐसा कर दिए, ठीक है। अब हम इसको भी कट कर दिए तो ये भी ऐसा हो गया, ठीक है। ये हमने दोनों डीएनए को क्या कर दिया, आपस में कट कर दिया, काट दिए हमने, ठीक है, एंजाइम्स की सहायता से काट दिया। अब दोनों को क्या करेंगे, आपस में हम जोड़ देते हैं। तो जोड़ दो भाई साहब आपस में, यहाँ पर हम क्या करेंगे, जोड़ देते हैं इस तरह से, ठीक है। ये हो गया क्या आपका, इसका हो गया, और ये हो गया इसका। समझ आ रहा है, दोनों का डीएनए देखो आपस में कैसे है, दोनों का डीएनए आपस में जुड़ गया। अब कौन सा डीएनए बन गया ये, इसको हम कहते हैं रिकॉम्बिनेंट डीएनए कहते हैं। इसी को क्या कहते हैं, इसी को हम कहते हैं भाई साहब रिकॉम्बिनेंट डीएनए कहते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं इसको, रिकॉम्बिनेंट डीएनए कहा जाता है। यही तो था रिकॉम्बिनेंट डीएनए जिसकी हम बात किए थे। क्या है ये, यही तो है वेक्टर डीएनए। ये क्या है आपका फॉरेन डीएनए, ये क्या है वेक्टर डीएनए, वेक्टर डीएनए, ठीक है। प्लाज्मिड क्या है, वेक्टर डीएनए लिए थे ना हम लोग, और ये क्या हमारा फॉरेन डीएनए, इसको हम क्या बोले थे, फॉरेन डीएनए, ठीक है, वेक्टर डीएनए और फॉरेन डीएनए की बात हुई, दोनों को आपस में जोड़े और क्या बना दिए, हम बना दिए रिकॉम्बिनेंट डीएनए बना दिए। अब रिकॉम्बिनेंट डीएनए बन गया, अब क्या करना है भाई साहब, हमको पता है कि इस डीएनए में क्या है, इंसुलिन बनाने वाला डीएनए है। अब मुझे इंसुलिन ज्यादा मात्रा में बनानी है, व्यापारिक क्षेत्र पर बनानी है, सभी लोगों के लिए बनाना है। तो अब हम क्या करेंगे, इस रिकॉम्बिनेंट डीएनए जो बना हुआ है हमारा नया डीएनए, इसको हम एक ऐसे बैक्टीरिया सेल को लेते हैं, एक ऐसे बैक्टीरिया सेल को लेते हैं जहां पर, ऐसे बैक्टीरिया सेल को लेंगे जहां पर प्लाज्मिड उपस्थित नहीं होता है, ठीक है। पहला स्टेप देख लिया आप लोगों ने, पहला में फॉरेन डीएनए वेक्टर डीएनए को लिए, दोनों को कट कर दिए एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम की सहायता से। उसके बाद तीसरा स्टेप क्या है, आप लाइगेज एंजाइम से उसको जोड़ोगे, ठीक है। तो जोड़े के बाद क्या बना, रिकॉम्बिनेंट बना। और रिकॉम्बिनेंट बनने के बाद हम क्या करेंगे, एक ऐसा बैक्टीरिया सेल लेते हैं, यानी कि होस्ट सेल, यही तो था हमारा लास्ट चरण, होस्ट सेल को लेते हैं और इस होस्ट, होस्ट सेल में हम क्या डालेंगे, होस्ट बैक्टीरिया सेल के अंदर हम प्लाज्मिड जो हमारा डीएनए है उस रिकॉम्बिनेंट, सॉरी रिकॉम्बिनेंट जो हमारा डीएनए है उसको हम ले लेते हैं ऐसे, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान रखेंगे हमारा प्लाज्मिड और वेक्टर दोनों का, यानी कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए यहाँ पर है। अब इस बैक्टीरिया के अंदर यहाँ पर प्लाज्मिड उपस्थित नहीं है, जहां पर प्लाज्मिड उपस्थित नहीं है, अब ये रिकॉम्बिनेंट डीएनए जो बना हुआ है ये क्या करेगा, अपनी मल्टीपल कॉपी तैयार करेगा। क्या करेगा, मल्टीपल कॉपी, बहुत सारे बहुत सारे डीएनए को क्या करते जाएगा, बनाते जाएगा, बनाते जाएगा। और हर डीएनए में क्या रहेगा, इंसुलिन बनाने वाला डीएनए भी है, हमको पता है वो कॉपी तैयार कर रहा है रिकॉम्बिनेंट डीएनए, तो हर में क्या है, इंसुलिन बनाने वाला डीएनए भी इसमें उपस्थित होता है, ठीक है। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, इसको अलग करके, इसको अलग करके व्यापारिक क्षेत्र पर इस तरह से इंसुलिन को बना लेते हैं और अलग कर लेते हैं, ठीक है। और मार्केट में इसी को क्या करेंगे, बेच देते हैं, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया, इंसुलिन बनाने वाले, इंसुलिन को हम क्या करेंगे, बन गया डीएनए। देखो डीएनए, इंसुलिन बनाने वाला डीएनए है ना इतना सारा, इसको हम क्या करेंगे, अलग कर लेंगे और व्यापारिक क्षेत्र पर इंसुलिन को अलग करके सेलिंग करते हैं, बेच देते हैं। और इसी को हम किसको देते हैं, मधुमेह के रोगी, मधुमेह के रोगी यानी कि जिसको हम कहते हैं डायबिटीज, डायबिटीज के रोगी को दिया जाता है, डायबिटीज के पेशेंट को देते हैं हम लोग, ठीक है। तो ये था आपका मुख्य जो चरण है, ये है। अब स्टार्ट करते हैं हम लोग रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम्स के बारे में हम बात करेंगे कि क्या होता है। इसको सुन लो, तीन अंक का प्रश्न अलग से पूछा जाता है कि टिप्पणी लिखिए रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम्स के बारे में। तो ये क्या होता है, थोड़ा ध्यान देंगे।
जब हम बात कर रहे हैं कि फॉरेन डीएनए की बात की और वेक्टर डीएनए की बात की, तो दोनों डीएनए को जब हमको क्या करना है, कटिंग करना है, है ना, कैंची से हमको क्या करना है, कटिंग करना है। तो कटिंग करने के लिए हमको एंजाइम्स का यूज किए। तो ये जो रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज एंजाइम्स होता है, क्या होता है इस पर देखो, कौन से डीएनए खंड को ये काटेगा, किस साइट को ये काटेगा। तो याद रखना ये डीएनए के किसी विशिष्ट साइट को ही कट करेगा। चाहे हम बात करें फॉरेन डीएनए, चाहे हम वेक्टर डीएनए की बात करें, फॉरेन और वेक्टर डीएनए के विशिष्ट क्रम को ही, विशिष्ट डीएनए नाइट्रोजनस क्षार क्रम को ही ये कट करने का काम करता है। तो किस क्रम को कट करने का काम करता है बेटा, थोड़ा सा ध्यान लगाना, ये आपको दिख रहा होगा और आप बुक में भी देखोगे तो ये स्ट्रक्चर आपको दिखाई देता है, ठीक है। तो ध्यान देना, जी ए ए टी टी सी जो क्रम होगा डीएनए का, जी ए ए टी टी सी जो क्रम होता है, जी ए ए टी टी सी जो क्रम होगा उसी क्रम को हम कहते हैं विशिष्ट क्रम और उसी को कट करता है। तो ये आखिर जी ए टी टी सी को ही क्यों लिया, ये भी बात आता है। तो जी ए टी टी सी को हम क्यों हम लोग लिए हैं, ध्यान देना, जब एंडोन्यूक्लियस एंजाइम जो होता है, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम होता है, डीएनए के विशिष्ट क्रम को कट करता है। तो ये कौन से क्रम को कट करता है, उस क्रम को कहते हैं पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस। ध्यान देना, लिख रही हूं यहीं पर, पैलिंड्रोमिक, पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस, ठीक है, क्या कहते हैं उसको, पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस वाले भाग को ही कट करता है। तो ये पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस क्या है, एक नंबर का क्वेश्चन ये भी बनता है कि पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस क्या होता है। तो पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस होता है बेटा, ध्यान देना, आप डीएनए के आगे से पढ़ो तब भी वही आएगा, पीछे से पढ़ोगे तब भी वही शब्द बनेगा। इसी सीक्वेंस को कहते हैं पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस। एग्जाम्पल, जैसे यहाँ पर मैं लिखती हूँ M A D A M, इसकी बात मैंने पहले भी की थी क्या, कमेंट जरूर करो, मैंने बताई है ना, आपने पढ़ा होगा तो याद होगा। Madam, M A D A M, madam को आगे से पढ़ो तब भी वही शब्द बनेगा और पीछे से पढ़ोगे तब भी वही शब्द बनेगा। तो ये मैडम, इसी को हम लोग कहते हैं क्या, पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस। समझ आए? मलयालम, मलयालम को आगे से पढ़ोगे तब भी आप मलयालम पढ़ते हो, पीछे से पढ़ोगे तब भी मलयालम पढ़ते हो। तो ऐसे सीक्वेंस को हम क्या बोलते हैं, पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस कहते हैं। उसी तरह अगर मैं बात करूं जी ए ए टी टी सी, ठीक है, ऊपर और नीचे जी ए ए टी टी सी, इसमें भी फॉरेन डीएनए में सेम वेक्टर डीएनए में भी अगर दोनों को देखोगे फॉरेन और वेक्टर डीएनए के, इसी क्रम को ही क्या करता है, कट करता है और आपस में क्या कर देते हैं, कट करके। अच्छा, कटिंग वाले एंड को हम कहते हैं स्टिकी एंड कहते हैं, ध्यान रखना। हमने यहाँ पर कट किया ना, जी ए ए टी टी सी यहाँ पर दिखा है कि नहीं, ये देखो जी ए ए टी टी सी वाले खंड को हमने कट किया और यहाँ पर भी सेम उसी तरह ये वाला एंड को देखो, ये दिख रहा है जी ए ए टी टी सी, बंदूक की जो गोली होती है ना उसी तरह होता है ना, अखियों से गोली मारे, ऐसी ही है, ठीक है। अरे मैडम गाना भी आती है, ऐसा नहीं है ना, मैडम की आवाज़ अच्छा है, याद रखना, अच्छा गाती हूँ मैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि दोनों स्टिकी एंड आपस में क्या हो जाएंगे, जुड़ जाते हैं, और दोनों स्टिकी एंड बना करके एक नया टाइप का डीएनए फ्रेगमेंट जो है बन जाता है, ठीक है। अब इसी को हम क्या बोलते हैं भाई साहब, रिकॉम्बिनेंट डीएनए कहते हैं। तो I hope restriction endonuclease enzyme क्या होता है आएगा पेपर में, तो ये डायग्राम बना देना और बढ़िया इसके बारे में लिख देना, अगर थ्री मार्क्स का क्वेश्चन आता है टिप्पणी लिखिए, ठीक है। चलो अब एक चीज और यहाँ पर हम बात करेंगे, क्या एक हमने बात की थी किसका, इसकी P B R three two two, ये इसकी भी हमने बात की थी, पहले भी बता चुके, आपको याद होगा, एक प्रकार का ये वेक्टर होता है, P B R three two two vector होता है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलो इसको याद रखना इंपॉर्टेंट है, डायग्राम बना बना के ध्यान देना, डायग्राम को बनाओ अपनी कॉपी में। ये P B R three two two है, ये ओरिजिन साइट होता है, यहीं से कट होने का काम होगा। ये टेट्रासाइक्लिन है, ए एम पी, एम्पीसिलिन होता है, ठीक है, सब जीन्स होते हैं, यहाँ पर ध्यान देना, ठीक है। तो आई होप ये टॉपिक आप लोगों को पूरा समझ आया होगा, पूरा लेक्चर जरूर देखा करें। आपको बीच बीच में अगर कोई भी टॉपिक लगता है कि हाँ ये एक्सप्लेन सही नहीं हो रहा है या इसको एक बार फिर से रिपीट कर देने के लिए बोलना चाहते हो तो बिल्कुल मुझे कमेंट जरूर कर रही है, ठीक है, ताकि मैं आपको और अच्छे से एक्सप्लेन कर पाऊँ, ठीक है, नेक्स्ट सेशन में। तो आप अब हमारा जो है फोर्थ यूनिट कंप्लीट हो गया, जहां से जितने क्वेश्चन बनते थे, इसके जो भी और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में करवा दूंगी, ठीक है। तो चलिए भाई मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।